नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था, कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का बिहेव कर सकता है, कैसा हो सकता है। तो दोस्तों कल हमने मार्केट में बात कही थी कि मार्केट काफ़ी दिन से एक रेड कैंडल ही मार्केट रेड कैंडल ही बनाया जा रहा है, तो यहाँ पर पुल बैक आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। दूसरा हमने कहा था कि यहाँ पर अगर मार्केट लो क्रॉस करता है तो यहाँ पर आप एक मार्केट में सेल ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि आ, Nifty में ये ट्रेड एक्टिवेट हुआ, BANKNIFTY में भी, BANKNIFTY में नहीं हुआ। BANKNIFTY हमने कहा था कि बस ये जो लो होगा वीकली लो, उसके नीचे हम लोग ट्रेड प्लान करेंगे। Nifty में वीकली लो के नीचे गया और मार्केट ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट्स आपको यहाँ पर मिले और फिर मार्केट काफ़ी अच्छे सरप्राइजिंग तरीके से रिवर्स हुआ, ठीक है। तो कुछ पॉजिटिव साइंस यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, वो मैं आपके सामने आ, आ, मतलब बताता हूँ आपको। पहला कि अगर आप देखेंगे Nifty में एक हैमर कैंडल मार्केट ने यहाँ पर बनाया है, ठीक है, एक हैमर दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। दूसरा बात, ये हैमर इन इस सपोर्ट जोन के आसपास मार्केट ने बनाया है, ठीक है, इस सपोर्ट जोन के आसपास मार्केट ने बनाया है। तीसरी बात कि मार्केट ने जो हैमर बनाया है वो मार्केट ने रिजेक्शन लिया है 200 DMA से, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ हमें पॉजिटिव्स मार्केट में दिखाई दे रहे हैं Nifty में, ठीक है। BANKNIFTY में चलते हैं। BANKNIFTY में भी अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने ऑलमोस्ट ये जो सपोर्ट जोन है इसी के आसपास मार्केट ने एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनाया है, ठीक है। BANKNIFTY काफ़ी ज़्यादा बुलिश था, मुझे ऐसा मतलब ऐसा लग रहा है कि BANKNIFTY ने ही Nifty को अपसाइड पर पुल किया है, ठीक है। तो यहाँ पर BANKNIFTY काफ़ी ज़्यादा बुलिश है और बुलिश एनगल्फिंग कैंडल मार्केट ने यहाँ पर बनाया है BANKNIFTY में, ठीक है। और ये भी ऑलमोस्ट नियर टू 200 DMA है, बट ठीक है, Nifty में थोड़ा सा पिक्चर परफेक्ट ये दिखाई दे रहा है। आ, अब इसका क्या मतलब है कि हमें यहाँ पर बाय कर लेना चाहिए क्या, ठीक है। मेरे हिसाब से बाय अगर आप करना चाहते हैं, मैं डिस्कस करूँगा अभी, परंतु ये एक आइडियल टाइम नहीं है बाय करने का, ठीक है। आ, क्योंकि जब तक कि मार्केट में एक आपको अच्छा price action नहीं दिखाई देता है, मैं थोड़ा उसका अगेंस्ट रहता हूँ बाय करने के, ठीक है। अब देखिए मेरे हिसाब से मार्केट में इतना टाइम मार्केट फॉल हुआ है तो यहाँ से अपसाइड मोमेंटम आना आ, मतलब तय है, ठीक है, आ, आएगा ही आएगा अपसाइड मोमेंटम यहाँ पर, ठीक है। एक 200 DMA मार्केट को एक अच्छा सपोर्ट लेवल मिल गया, वहाँ से मार्केट अपसाइड पर टर्न हो रहा है, अपसाइड पर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक शॉर्ट अपसाइड के लिए मार्केट में प्ले किया जा सकता है, ठीक है। परंतु मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा कि यहाँ से आप एक लंबा अपसाइड के लिए मार्केट में प्लान करें, क्योंकि ये थोड़ा पॉसिबल नहीं है अभी के लिए, ठीक है। अगर मार्केट को ऊपर जाना होगा, जैसा मैंने आपको बताया था कि मार्केट में आपको अच्छे चांसेस मिलेंगे बाय करने के लिए, अच्छे प्लेस मिलेगी मार्केट बाय करने के लिए, ठीक है। तो मार्केट को अगर एक अच्छा price action किस तरह से मार्केट बनाएगा कि मार्केट पहले अपसाइड पर जाने का ट्राई करेगा, ठीक है, अपसाइड पर जाएगा, फिर मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। यहाँ पर मार्केट में सेलर्स ट्राई करेंगे मार्केट को नीचे लेके आने के लिए, ठीक है। अगर वो सफल हो जाते हैं तो मार्केट फिर से नीचे चला जाएगा। अगर बायर्स मार्केट को बचाना चाहते हैं तो फिर से मार्केट इस तरह से अपसाइड पर मूव करेगा, ठीक है। एक ऐसा ही कुछ कुछ सिचुएशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्रीवियस टाइम जब ये इस जगह पर आया था, ठीक है, बॉटम ऑफ द चैनल पे आया था, तब आपको ऐसा ही कुछ कुछ दिखाई देगा कि मार्केट ने एक हैमर कैंडल यहाँ पर बनाया, ठीक है, मार्केट में एक अच्छा बुलिश अप मूव आया, राइट, और फिर मार्केट में फिर से एक नेगेटिव मोमेंटम आया और फिर से मार्केट फिर इस तरह से मार्केट अपसाइड पर मोमेंटम किया, ठीक है। तो मार्केट में कैसा डाउनवर्ड्स मोमेंटम आया, फिर अपसाइड आया, फिर डाउनवर्ड्स आया, फिर अपसाइड पर आया, ठीक है। तो ये एक जो जगह है ये बाय करने के लिए अच्छी जगह है। इसके बाद या तो कहिए कि बाय करने की अच्छी जगह है या फिर ये एक अच्छी जगह है जहाँ पर मार्केट जो सेलिंग मोमेंटम है इसके ऊपर मार्केट ट्रेड करना शुरू कर रहा है। इस ये जो जगह है ये एक अच्छी प्लेस है, ये एक आइडियल प्लेस है मार्केट में एक बाय ट्रेड या फिर एक बुलिश ट्रेड बनाने की, ठीक है। अभी अगर आप मार्केट में बाय करना चाहते हैं तो पहला तो मैं ये कहूँगा कि बहुत छोटी क्वांटिटी मार्केट में प्लान करिएगा। अगर मार्केट मान लीजिए कि ये अपसाइड पर इससे इसके ऊपर मार्केट मूव करता है तो आप मार्केट में बाय करिएगा बिल्कुल, ठीक है। और अपना जो स्टॉप लॉस है वो 200 डीएमए के आसपास रहेगा, ठीक है। 200 डीएमए के नीचे मार्केट अगर ट्रेड करना शुरू करता है, क्लोजिंग देता है, तो यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस लेकर मार्केट से निकल जाएंगे, ठीक है। और टारगेट जो होगा वो ट्रेल बे, ट्रेलिंग बेसिस पर रहेगा। यहाँ पर मैं कोई आपको वो नहीं बता पाऊंगा कि कहाँ तक मार्केट जा सकता है, क्योंकि मार्केट में आपको कई जगहों पे सेलिंग देखने को मिल सकती है, जैसे 17,600 पर मार्केट में देखने को मिल सकती है, ठीक है, 17,800 के आसपास मार्केट में एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो कुछ पता नहीं कि मार्केट कितनी दूरी इसमें ट्रैवल करेगा, क्योंकि ये पुल बैक मोमेंटम है। क्योंकि आप अगर देखेंगे ट्रेंड तो ट्रेंड अभी रिसेंट ट्रेंड पूरा नेगेटिव ही है, ठीक है, यहाँ से मार्केट नेगेटिव ट्रेंड में ही है। तो अगर मार्केट अपसाइड में मूव करता है तो ये एक यहाँ पर सेलिंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा बनेगी बजाय बाइंग अपॉर्चुनिटी के, ठीक है। बाइंग अगर मार्केट में करवान, मार्केट को अगर बाइंग करवानी होगी तो मार्केट आपको एक अच्छा मोमेंटम इस तरह का इतना आपको अच्छा खासा चांस देगा, वहाँ पर आप बाइंग मार्केट में कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली मेरा तो यही आपसे कहना होगा कि अगर आपने मार्केट में बाय करना है तो शॉर्ट टर्म बेसिस पे आप मार्केट में बाइंग कर सकते हैं। यहाँ से आप अगर मान लीजिए मार्केट अगर 17,450 के ऊपर मूव करता है तो यहाँ पर बाय किया जा सकता है, ठीक है। और फिर मार्केट में देखिए रेजिस्टेंसेस मार्केट इवेंचुअली बार बार हिट करेगा, जैसे कि 17,500 के आसपास जाकर मार्केट रेजिस्टेंस हिट करे, 17,600 में मार्केट रेजिस्टेंस हिट करेगा, फिर 17,800 पे मार्केट में रेजिस्टेंस है, ये जो गैप है, आ, ये ये एक जो गैप है इसकी वजह से मार्केट में रेजिस्टेंस होगा, ये यहाँ पर मार्केट में रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये मार्केट में एक रेजिस्टेंस रहेगा, ठीक है। तो रेजिस्टेंसेस आपको मार्केट में मिलते रहेंगे। तो अगर आप यहाँ पर बाय कर रहे हैं, देखिए बाय अगर आपने करना है बहुत कम क्वांटिटी, ठीक है, क्योंकि स्टॉप लॉस हिट होने के ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। तो मार्केट अगर अपसाइड मूव करता भी है तो हमारे पास ऐसा रहेगा, हमने छोटा क्वांटिटी मार्केट में बाय बाय कर भी लिया, अगर अपसाइड मोमेंटम होता भी है हमने मिस नहीं किया, ठीक है।
बट ये ध्यान रखिएगा अपने प्रॉफिट को ट्रेल करते चलिएगा बहुत टाइटली स्विंग्स के हिसाब से, कि जैसे मार्केट में ये, जैसे मार्केट ने एक स्विंग ये बना दिया, ठीक है, अपसाइड मूव किया, फिर मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट इस तरह गया, तो यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस प्लेस कर लिया, फिर मार्केट अपर गया, फिर यहाँ पर आया, फिर यहाँ पर स्विंग बनाया तो यहाँ पर स्टॉप लॉस प्लेस कर लिया। इस तरह से अपना स्टॉप लॉसेज आगे ट्रेल करते चलिएगा, ठीक है। BankNifty Nifty से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है, और BankNifty ने मार्केट को आज भी पुल किया है अपसाइड पर, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर आप मार्केट में बाय कर सकते हैं, ठीक है। स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा रह सकता है यहाँ पर आपका फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास, ठीक है, एक सिक्स हंड्रेड तक या फिर इवेंचुअली मुझे लगता है इस जगह तक which is forty thousand eight hundred तक मुझे लगता है मार्केट जा सकता है, ठीक है, क्योंकि पिछली बार मार्केट ऑलमोस्ट इसी जगह पर मार्केट ने रेजिस्टेंस हिट किया था, eight hundred, eight hundred to nine hundred का जो जोन है यहाँ पर, ठीक है। आ, तो इस हिसाब से आपने थोड़ा प्लान करना पड़ेगा, टाइटली ट्रेल करते रहना पड़ेगा अपने प्रॉफिट्स को। अगर आ, अगर बात करें आप हम लोग फिन Nifty की कल की एक्सपायरी की, तो वो भी हम यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं कि यहाँ पर अगर मार्केट में आ, जैसा कि आ, इस पर्टिकुलर रेंज में मार्केट, इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर, ठीक है, इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर मार्केट कहीं भी अगर बीच में ओपन होता है तो मार्केट में आपको फिर एक अपसाइड, मुझे लगता है कि मार्केट अपसाइड मोमेंटम अगर करता है और यहाँ पर पहुँचता है अगर और वहाँ पर टाइम स्पेंड करता है, अपसाइड ब्रेकआउट देता है, तो यहाँ पर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी बाय करने के लिए, ठीक है। वहीं अगर मार्केट मान लीजिए इस पर्टिकुलर जोन में यहाँ कहीं पे ओपन अगर होता है, ठीक है, एटीन थाउजेंड के आसपास मार्केट कहीं ओपन होता है और अपसाइड पर अपना हाई ब्रेक करता है, तो यहाँ पर एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। फिर हम एटीन थाउजेंड का पुट यहाँ पर सेल किया जा सकता है, यहाँ पर पी सेल किया जा सकता है एटीन थाउजेंड का, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि मार्केट में एक बहुत बड़ा गैप अप अगर ओपन हो जाता है तो मैं पहले इंतज़ार करूंगा मार्केट में इसको डाउन साइड पर आने के लिए, उसके बाद फिर से अप साइड पर मोमेंटम जब करेगा, यहाँ कहीं पे जब सपोर्ट लेता हूँ मुझे दिखाई देगा नियर एटीन थाउजेंड जीरो फिफ्टी लेवल, तब मैं मार्केट में फिर से पुट सेल करना ही पसंद करूंगा। तो कुल मिला के अगर कल की एक्सपायरी में मार्केट फ्लैट या गैप अप ओपन होता है तो हम यहाँ पे पुट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, ठीक है। अगर मार्केट जैसे हाई क्रॉस करता है तो हम पुट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। गैप डाउन के केस में थोड़ा सा हमें कंफ्यूजन होगा मार्केट में, अगर यहाँ पे आपको प्राइस एक्शन अपसाइड पर दिखाई देता है तो पुट सेल बिल्कुल कर सकते हैं हम, परंतु फिर से ये देखना पड़ेगा कि मार्केट एटीन थाउजेंड के आसपास कैसा रिएक्ट कर रहा है। तो कंफ्यूजन स्टेट होगी केवल अगर मार्केट एटीन थाउजेंड या मतलब बहुत बड़ा गैप डाउन अगर मार्केट होता है, ओपन होता है तो, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन की स्टेट वहाँ पे क्रिएट होगी। बाकी अगर फ्लैट या गैप अप मार्केट ओपन होता है तो जैसा मैंने आपको बताया गैप अप होने के केस में थोड़ा सा मार्केट को रिट्रेस होने दीजिए, ठीक है। उसके बाद मार्केट जब अपसाइड पर यहाँ कहीं पर मार्केट सपोर्ट लेगा तो फिर से आप पुट यहाँ पर बाय कर, आ, पुट यहाँ पर सेल किए जा सकते हैं, बुलिश ट्रेड यहाँ पर प्लान, प्लान करी जा सकती है कुल मिला के, ठीक है।
तो ये तो रहा हमारा आ, इसका एनालिसिस। अभी Open Interest अगर हम देखते हैं तो Nifty में अभी भी रेजिस्टेंसेस खड़ा हुआ है सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास। BankNifty में सपोर्ट बनते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं फोर्टी थाउजेंड के, फोर्टी थाउजेंड एक अच्छा सपोर्ट बन गया है, ठीक है। तो और एफ आई डेटा देखेंगे तो ऑप्शन डेटा थोड़ा पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। इंडेक्स फ्यूचर अभी भी निगेटिव में ही है, ठीक है, नेगेटिव में सेलिंग ही चल रही है यहाँ पर। नेट अभी देखेंगे तो नेट अभी भी फ्यूचर्स का Open Interest नेगेटिव ही दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो कुल मिला के अगर आप मुझसे पूछेंगे तो अभी क्या करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से अगर आप बाइंग करना चाहते हैं, एक मार्केट में पॉजिटिव साइंस दिखाई दे रहे हैं, तो अगर आपने मार्केट में बाय करना है तो एक अच्छा टाइम है, मतलब अच्छा टाइम इन द सेंस में ये नहीं कहूँगा कि एक अच्छा हमें आइडियल मौका मिला, मौका दे रहा है मार्केट बाय करने के लिए, परंतु हाँ अगर आपने यहाँ पर रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, परंतु बहुत छोटी क्वांटिटी प्लान करिएगा। जैसे मैंने आपको कहा कि you can buy small quantity but stop loss hit होने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो उस हिसाब से प्लान करना है आपने, ठीक है। टू हंड्रेड डी एम ए के आसपास है मार्केट, तो हमारे पास यहाँ पे स्टॉप लॉस छोटा रहेगा, खासकर Nifty में, तो वहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है। तो अगर काफ़ी कम क्वांटिटी में बाय करिएगा अगर मार्केट आज के हाई के ऊपर ट्रेड करना शुरू करता है तो, ठीक है। आ, मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत अपसाइड मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। dollar अभी भी उसी पर्टिकुलर रेंज के अंदर ही मार्केट में ट्रेड कर रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि अपसाइड पर ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। तो आ, ये जो स्विंग है which is 82.6 on spot level, ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इसके नीचे अगर मार्केट आता है तो मुझे लगता है कि हालांकि नीचे आने से भी कोई बड़ा वो नहीं मिलेगा इसको, आ, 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 बड़ा मोमेंटम डाउन साइड पे नहीं मिलेगा जब तक कि ये इस रेंज से बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। एक साइन हमें यहाँ पर मिलेगा जब ये स्विंग लो को तोड़ेगा, उसके बाद हम देखेंगे हमें किस तरह से ट्रेड करना है। मुझे लगता है अभी भी यहाँ पर नॉन डायरेक्शनली मार्केट में प्लान करना चाहिए, और जब मार्केट कोई भी एक डायरेक्शन को ब्रेक करेगा, अप साइड पर ब्रेक करे चाहे डाउन साइड ब्रेक करे, तब हम देखेंगे यहाँ पर कि हमें, तब हम जो हमारी पोजीशन जो भी जारी होगी लॉस में उसको बुक करके दूसरे साइड की पोजीशन में थोड़ा सा और वेटेज बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अभी अभी ये पिक्चर देख के तो ऐसा लग रहा है कि मार्केट थोड़ा सा बुलिश होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। बाइंग साइड पर मार्केट जाता हुआ मुझे यहाँ पर ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty, BANKNIFTY, फिन Nifty का एक्सपायरी एनालिसिस। आई होप ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, सेंसिबल की हिंदी चैनल करिए सब्सक्राइब, और हमेशा की तरह अपना कैपिटल बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करो। And we wish you safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.